सो हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप सब अच्छे से होंगे। और फाइनली जो है हमारे चैनल पर दस हज़ार सब्सक्राइबर कंप्लीट हो चुके हैं आज के डेट में, और ये बहुत अच्छी बात है। और ये सब चीज़ें आपकी सपोर्ट और आपके प्यार की वजह से हुआ है, जो कि आप इस चैनल पर भरोसा करके वीडियोस देखते हैं और पसंद करते हैं। सो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। और इसी तरीके से हम आगे और काम करते रहेंगे और नए नए चीज़ें जो है सीखते रहेंगे अगरबत्ती बिजनेस से रिलेटेड। तो बात करते हैं अपने टॉपिक के ऊपर। आज का टॉपिक भी कुछ नई चीज़ें सीखने के लिए है और वो है हमारी Brown स्टिक के बारे में। बहुत सारे लोगों का ये कमेंट्स आ रहा था काफ़ी कि Brown स्टिक का प्रोसेस बताइए कि उसमें कौन कौन से मटेरियल किस किस तरीके से यूज़ हमें करना है प्रीमिक्स पाउडर बनाने के लिए और अगरबत्ती भी बनाने के लिए। तो दोनों प्रोसेस मैं इस वीडियो में अभी आपको बताऊंगा। और ये हो सकता है ये वीडियो थोड़ा सा लंबा बन जाए क्योंकि दोनों प्रोसेस करने में थोड़ा टाइम लग जाता है। और पहले तो हम प्रीमिक्स पाउडर बनाएंगे, उसके बाद जो है मशीन से भी उसे चला के देखेंगे। और इसके बारे में जो जो मटेरियल्स लगने वाली हैं उसका प्रोसेस भी आपको बताऊंगा मैं। तो ये हम रखे हैं टी वन से बनी हुई Brown स्टिक, जो कि प्योर नेचुरल में होती है, मतलब इसमें कोई कलर का प्रोसेस नहीं होता। ये खाली टी वन पाउडर और जोस पाउडर और कुछ कुछ चीज़ें मिलके इसे बनाया जाता है। और एक होती है हमारी कलर स्टिक, जिसके बारे में मैंने वीडियोस में और अलग से बना चुका हूँ, बता चुका हूँ, तो वीडियो आप जाके चेक कर सकते हैं, देख सकते हैं। तो बात करते हैं हमारी Brown स्टिक के बारे में। अब इसको बनाने के लिए हमारा प्रोसेस क्या क्या होगा उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले हमें टी वन पाउडर जो है लेनी होगी, टी वन पाउडर, और ये मैं एक के जी के रेशियो में बताऊंगा आपको, ताकि ये आपको करने में आसानी होगी। और चाहे तो आप इसे नोट करके रख लीजिए ताकि आप जब भी बनाएं तो आपको कोई कंफ्यूजन ना हो। तो सबसे पहले आपको टी वन पाउडर लेना है एक के जी, और उसके बाद आपको इसमें जोस पाउडर की ज़रूरत पड़ेगी और इसे हम प्योर जोस से बनाएंगे। प्योर जोस में आपको जोस पाउडर के सिवा कोई दूसरा गम पाउडर यूज़ नहीं करना है, जैसे जिगट यूज़ होता है, ग्वार गम यूज़ होता है और गमिंग पाउडर और आते हैं तो वो यूज़ होता है, तो वो सारी चीज़ें यूज़ नहीं करेंगे, खाली हम जोस पाउडर जो है यूज़ करेंगे। तो जोस पाउडर आपको एक सौ पचास ग्राम से लेके एक सौ साठ ग्राम के बीच में देना है। एक सौ पचास ग्राम मान के चलते हैं, क्योंकि ये प्योर वुड है तो इसमें गमिंग पाउडर की मात्रा भी थोड़ी सी ज़्यादा लगती है ब्लैक अगरबत्ती के मुकाबले। तो उसमें हम डालेंगे एक सौ पचास ग्राम हमारा जोस पाउडर। और तीसरा चीज़ है हमारा कैल्शियम कार्बोनेट। ये अगर आप चाहो तो इसे यूज़ कर सकते हो। इसको दो कंडीशन में यूज़ किया जाता है, जैसे कि अगर आपका डिपिंग रेशियो एडजस्ट नहीं होता अगरबत्ती के अंदर तो ही इसे यूज़ करना अच्छा होता है। तो इस कंडीशन में कई कई लोग यूज़ करते हैं, कई कई लोग यूज़ नहीं करते। तो इसका अगर आप यूज़ करना चाहें तो इसको वन के जी के अंदर आपको पंद्रह ग्राम एवरेज देना होगा, खाली पंद्रह ग्राम। ज़्यादा पाउडर डालने से ये आपकी स्टिक में बर्निंग प्रॉब्लम ला सकती है। तो कैल्शियम कार्बोनेट आप डालिए पंद्रह ग्राम। उसके बाद आपको डालना होगा पोटेशियम नाइट्रेट, जो कि बर्निंग पाउडर होती है, और बर्निंग पाउडर Brown अगरबत्ती के लिए ज़रूरी होती है क्योंकि ये प्योर वुडनेस होती है, तो कभी कभी बर्निंग प्रॉब्लम भी आ सकती है। तो आपको देना होगा चालीस ग्राम। एक बार फिर से मैं इन सारी चीज़ों के बारे में आपको बता देता हूँ। एक के जी आपको टी वन पाउडर लेना है, उसके बाद लेना है एक सौ पचास ग्राम जोस पाउडर, कैल्शियम कार्बोनेट आपको लेना होगा दस से पंद्रह ग्राम, पोटेशियम नाइट्रेट आप लोगे चालीस ग्राम, और इन्हीं चार पांच चीज़ों की आपको ज़रूरत पड़ेगी। लास्ट में आपको डालना है पानी, तो पानी आपको लगेगी इसमें मान के चलिए, और इसके बाद इसमें आपको पानी लेना होगा छह सौ एम एल के आसपास आपको इसमें पानी जो है लेना होगा। तो ये चीज़ें तो हो गई फॉर्मूलेशन के बारे में। और इसके बाद जो है मिक्सिंग का प्रोसेस मैं आपको बताता हूँ। वीडियो थोड़ी सी लंबी होगी और ये वीडियो आप पूरा देखें। तो अभी हमने ये सारे पाउडर्स रखे हुए हैं, हमारे पास है टी वन पाउडर, जोस पाउडर और जो जो चीज़ें लगेगी वो भी हमारे पास है। अब मैं बताता हूँ आपको मिक्सिंग का प्रोसेस। उसके पहले थोड़ा सा मास्क वगैरह लगा लेते हैं क्योंकि सेफ्टी फर्स्ट ज़रूरी है, और काफ़ी डस्ट जो है इसमें से आती है क्योंकि प्योर पाउडर्स हैं ये, इनकी वजह से। तो ये हमारे पास है टी वन पाउडर, जैसा कि आप देख रहे होंगे। तो ये थोड़ी सी इसमें ब्राउननेस होती है, मतलब जिनकी वजह से हम इसे Brown स्टिक बोलते हैं, मतलब प्योर वाइट में ये नहीं होती है। तो हमें लेना होगा एक के जी, तो एक के जी हम डालते हैं। वन के जी हमारा ये पाउडर हो गया। और ये है हमारे पास जोस पाउडर, ये भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी में है। तो ये हमको लेना होगा एक सौ पचास ग्राम। अब इसके बाद जो है मैंने कैल्शियम कार्बोनेट के बारे में आपको बताया था, तो इसमें डिपिंग रेशियो परफेक्ट है, मतलब जितना हमारा डिपिंग रेशियो आना चाहिए उतना है। तो कैल्शियम कार्बोनेट डालने का कोई रीज़न नहीं बनता। अगर इसमें डिपिंग रेशियो एडजस्ट नहीं होती तो उस कंडीशन में आप जो है डाल सकते हो, और वो आपको डालना होगा दस से पंद्रह ग्राम एवरेज। लेकिन हमारी इसमें डिपिंग रेशियो परफेक्ट है, सही है, तो उसमें डालने का कोई रीज़न नहीं होता है। तो आप चाहे तो डाल भी सकते हैं, नहीं चाहे तो नहीं डाल सकते हैं। तो फिलहाल अभी हम इसे कैल्शियम कार्बोनेट नहीं डालेंगे। और एक चीज़ ये है हमारा पोटेशियम नाइट्रेट, तो पानी के प्रोसेस में हम इसे डालेंगे। अब इन दोनों को हमें अच्छे से मिक्स करना है।
और ये जो पाउडर है ये इसमें ब्लैक इतना ज़्यादा परेशानी नहीं होती, क्योंकि उसमें आपको चारकोल लेना होगा, वुड पाउडर लेना होगा, उसको मिक्स करना होगा, फिर जो जो चीज़ें हैं उसमें डालनी होगी, तो वैसा प्रोसेस इसमें नहीं होता है। इसमें खाली आप आपको टी वन पाउडर लेना है, जोस पाउडर लेना है और पोटेशियम नाइट्रेट, फिर आपका पाउडर रेडी। और ये मशीन में चलने के लिए भी काफ़ी आसान होती है। तो अब देखिए अभी पूरी तरीके से जो है हमारा जोस पाउडर और ये टी वन पाउडर का कॉम्बिनेशन अच्छे तरीके से बन गया है। अब इसमें हमें पानी जो है ऐड करनी है। तो ये है हमारे पास पानी जो कि छह सौ एम एल के आसपास है, और ये है हमारे पास पोटेशियम नाइट्रेट। बर्निंग प्रॉब्लम के लिए हमें इसे यूज़ करना होता है और ये ज़रूरी है, इसे कभी भी आपको नहीं भूलना है। आपको पोटेशियम नाइट्रेट डालना ही डालना है। और इसको पानी में आपको डाल लेना है और डालने के बाद ये ऑटोमेटिकली जो है घुल जाती है, मतलब घुलनशील होती है। तो ये हमारा अच्छी तरीके से घुल गया है और ये पानी का कलर चेंज हो गया क्योंकि मेरा हाथ जो है टी वन पाउडर से थोड़ा सा मिक्स हो गया था, तो इनकी वजह से है। वैसे ये साफ पानी है, तो इसे हम पूरा कंप्लीट इसमें डाल के मिक्स कर लेते हैं। जब भी आप किसी पाउडर से पानी डालें तो इस तरीके का एक गांठ बना के ज़रूर देखें, ताकि आपको पानी का रेशियो जो है पता लग सके। और इस टाइप की अगर होती है तो पानी जो है आपका परफेक्ट रेशियो में है। तो इस चीज़ों का आप ध्यान रखें।
ये हमारा प्रीमिक्स पाउडर रेडी हो गया है और ये हम बम्बू स्टिक रखे हुए हैं। और मशीन जो कि इसमें ब्लैक बत्ती बन रही थी, तो ये बकेट भी मैं पूरी तरीके से साफ़ कर लिया हूँ। और इसमें जो है रॉकेट डाई की सेटिंग करनी बाकी है, तो फटाफट सबको जल्दी जल्दी करते हैं। पहले हम जो है प्रीमिक्स डाल लेते हैं।
हमारा रॉकेट डाई का सेटिंग कंप्लीट हो गया। कुछ स्टिक हम चला के देखते हैं, चालू कर लिए तो कुछ इस तरीके से आ रही है अभी प्रीमिक्स पाउडर, दिख रहा होगा आपको। कुछ स्टिक डाल के भी देख लेते हैं कि सेटिंग किस तरीके से ये। तो ये होती है हमारी रॉकेट डाई की सेटिंग। इसको आप हमेशा ध्यान में रखिए क्योंकि इसकी वजह से काफ़ी चीज़ें होती हैं। तो ये साइजेस जो है दो से तीन एम एम मिनिमम होनी चाहिए।
तो कुछ इस तरीके से बनेगी आपकी Brown स्टिक। जैसा कि देख रहे हो ये एकदम फर्स्ट क्वालिटी में बनी हुई है और एक्यूरेट साइज़ में ये बनी है। जैसा कि मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ, पूरी की पूरी एक्यूरेट साइज़ में बनी है ये और किसी तरीके का कोई डैमेज नहीं है। मशीन चलने में भी अच्छा है क्योंकि हमारा प्रीमिक्स पाउडर जो है अच्छी क्वालिटी में बना हुआ है, अच्छा रेशियो में बना हुआ है। सो इनकी वजह से क्या हुआ कि मशीन भी अच्छी से चल रही है। तो इस तरीके से भी आप बनाइए Brown स्टिक। और ये मैं आपको पूरा प्रूफ भी बता दिया, प्रीमिक्स पाउडर का रेशियो भी बता दिया और मशीन में चला के भी आपको दिखा दिया कि किस तरीके से ये हमारा पाउडर जो है चल रहा है। और इसकी डिमांड जो है मार्केट में काफ़ी अच्छी होती है क्योंकि जो जो थोड़ी सी कॉस्टली परफ्यूम होती है वो Brown स्टिक में ही डिपिंग की जाती है, क्योंकि इसमें फ्रेगनेंस जो है लॉन्ग टाइम बन के रहती है और जो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं वो Brown स्टिक ही यूज़ करती है ज़्यादातर। तो ये काफ़ी अच्छा है और उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो Brown स्टिक के बारे में।